वैसे जरूरी नहीं पर वीडियो को लाइक या डिसलाइक जरूर कर दें। वो बच्ची से पूछने लगी क्या तुम्हारी मौम भी अंदर थी पर बच्ची कोई जवाब नहीं देती। आगी हम एक लड़की शेनी को देखते हैं जो अपने गर की छोटी सी तलाब की पास बेड़ी थी। अच्छानक उसे पानी में सी आवाज आने लगी। जैसे उसने पास जाकर देखा पानी के अंदर से एक हाथ बाहर आकर उसका मुझ पकड़ लीता हैं खीच कर उसी तलाब की अंतर लीचाता हैं जिसके फुरनी बात पानी की सदा पर एक केड़े निकल कर आती हैं जो बच्चे खाती हैं और तबी वो हाथ शेनी की बिली को भ जली से पकड़ कर पानी में डबो कर मार दीता हैं कहानी अब कुछ दिन आगी गई हम कुछ स्टूड़न्स को देखते हैं जो पार्टी कर रहे थी पार्टी में एक लिड़की थी बैट उससे मिलने उसकी दोस्त आई ये दोनों कमरी में जाकर शेली की मोद के बारे में बा इस मेसिज था जिसमें सुनने पर बैट की इसी दोस्त की अपनी ही आवाज थी जिसमें वो चिल्डा रही थी उन्हें कुछ भी समझ नहीं आती कि ये क्या है है हरान परेशान थी वो अब एक डिटेक्टिव पुलिस ओफिसर को मुर्तागर बुलाया जाता है एक लाश की पैचान करने के लिए जो लाश थी डिटेक्टिव की बेहन की जिसकी मों से एक केंडी निकलती है अभी रन दिहान करने वाली बात यह है कि मरते वे शेनी के मों से भे केंडी निकली थी जिसका मतलब था कि ज़रूर इन मोतों का आपस में कोई तालुक है तो इसे आप बास गतमोने की बाद बैट उसी कौफी पीने का पूशती है पर वो साच जाने सी मना करकी लाइबरी आ जाती है लाइबरी बेंड होने की बाद बैट की दोस्त जब घर जा रही थी तो उसे और भी हलोसीनेशन्स होने लगती है हर जगा उसी बहुत आत्माई शेतान दीक जिनसे वो बहुत डर गई थी, क्योंकि जाहिर है, सब भी बहुत भयानक थी, डर की आलमी वो बैट को कॉल करती है, वो कहती है, गबराओ नहीं, मैं तुम्हारे पास ही हूँ, बस दो मिनट तक पहुंचती हूँ, लेकिन वो तो इतने डरी होई थी, कि उसकी हालत खराब होन तुनाई दी गई, अपनी दोस्की नाश की पास जब वो आई, तो उसकी मौसे भी कैनी निकलती है, बैट उसको फून चेकरती है, जिसमें कॉंटक्ट्स नंबर उपर नीची हो रही थी, ऐसा लग रहा था, जैसे कोई दूसरा नंबर निकालने की कोशिश कर रहा है, इसक कारे चीज़ें मन खड़ा थे, बक्वास है, बैट भी यहां आ गई, कहती है, कि नहीं, यह गल्त नहीं है, बिल्कुल ऐसा ही है, और उनकी मौत फून कॉल की वज़र से ही हुई, फूरण ही बात, बैट की मेल फिर्ण को भी अलूसिनेशन सोनी लेगी, और उसे भी बिच् बैट भी उसकी पीचे पीचे आई, तब उसका मेल फिर्ण बतानी लगा, कि मेरी पास भी इस तरह की कौन आई है, और उस पर जो टाइम है, वो कुछ दीर के बात का है, फूरण ही उसके दोस्त को भी वहां एक शेतान दिखा, वो काफे डर गया, वहां से चानी लगता है, बैट उसे आवास लगाती है, क्योंकि वो अपना मुबाइल वहीं बोल कर जा रहा था, मुबाइल निने जिब वो वापिस आया, तो वो ही कुछ बोल रहा था, जो उस वोईस मेसेच में था, जिसकी फूरण ही बात यहां थमाका हुआ, एक रोड आगर उसकी आर्ट पार ह जाता है, जिससे उसकी भी मौत हो जाती है, यहां पर भी बैट को अजीब तरह की आवास सुनाई दी, जिसके फूरण ही बात उसकी दोसकी मूँसे भी कैड़ी निकनती है, सारे सुरते हाल को देखते हुए बैट एक लेड़ी पुलिस आफिसर से मिलती है, और उसे बता र जिसे हमने शुरवात में देखा, जिसे मुर्दा घर में बुलाया गया था, वो बैट को बताता है कि कुछ दिन पहले मेरी बेहन की मौत बिल्कुल इसी तरह से हुई, शेली जिसकी मौत तलाब में डोबने से हुई, वो और मेरी बेहन एक उस्पिटल में नर्स थी, पहले मेरी बेहन की मौत हुई, फिर दो दिन की बाद शेली की, मेरी बेहन की मौत से भी लाल रंकी कैंडी निकली थी, इसलिए मैं भी इस बात को मानता हूँ कि ज़रूर इन फोन कॉल्स, कैंडी और इन मौतों की बीच कोई तालुक है, वो फिर बैट को अपना मुबाइल नमब भी था, हो ना हूँ, अगली कॉल मुझे ही आएगी, लेकिन मैं मरना नहीं चाहती, तब उसे रिलेक्स करने के लिए बैट अपने और उसकी मौबाइल की बैटरी निकाल दी है, और बोलती है कि देखो, मैंनी बैटरी निकाल दी, अब रिलेक्स हो जाओ, हमें कोई काल नह क्योंकि जो वॉइस मैंसिज था, उसमें रूमेट के चिलाने की ओवाज थी, रात तो ऐसी गुजर गई, पर सुबा होते ही ये लड़किया उसका मुबाइल ही तोड़ दीती है, रूमेट से मिले फिर एक आदमी आया, जो एक लाइव टीवी शो का मालिक था, उसी पता च चाती है, रूमेट का केना था, कि हमें उस आदमी की बात मालीने चाहिए, या पता, वो हमारी मदद ही कर दी, लेकिन फिर भी बैट ने उसे मना कर दिया, अगली सुबा रूमेट वहाँ नहीं थी, वो जा चुकी थी, जाते हुए उसने बैट के लिए एक नोट छोड़ा जा रही हूं, फिर डिटक्टिव बैट के पास आकर बताता है, कि मैंने सारे फोन कॉल रिकॉर्ड निकाल लिए है, जिससे मुझे पता चिला है, कि हर मरने वाले को उससे पहले मरने वाले ने फोन किया था, जैसे मेरी बहन ने शेली को, शेली ने फिर तुमारी दोस्त को, जिसकी मौत ट्रेन वाले हादसे से हुई, उसने पर तुमारे मेल फ्रेंड को, हिरान करने वाली बात ये थी, कि सारे ही कॉल्स उन लोगों की मरने की बात की गई थी, उनकी नमबर से, वो फिर बताता है, कि मेरी बहन को कॉल एक औरत ने की थी, जो मरीज थी, और अब मैं उसकी घर जा रहा हूँ, सचाय का पता लगवानी, जिस पर बैक भी उसकी साथ चिल देती है, उस औरत की घर पहुँचकर डिटेक्टिव चान बिंग करने लगता है, उसी यहाँ एक छूटे सी केमरा से रिकॉर्ड की हुई वीडियो की सीडी मिलती है, यही केमरा बच्च अफिटर जाती है, डिटेक्टिव को बताती है कि जिम मेरी दोस्त और मेल फ्रेंड की मौत हुई, तब वहां में ने यही आवाज सुनी थी, लेकिन जहांसे आवाज आ रही थी, वहां कोई भी नहीं था, मजीद चान बिंग करने पर डिटेक्टिव को पता चैना कि उस मर सारी बाते जानकर बैत डिटेक्टिव को बताती है कि मैं सारी बात समझ गई हूँ, असल में उस मुरीज औरत को कोई दिमागी बिमारी थी, जिस वज़े से वो अपने ये बच्चें को जखमी कर दिया करती थी, फिर हो स्पिटल में उनका इनाज करवा कर देख बाल करती ताकि उन बच्चों की और तबज्जा ने सकी, यहां इनने ये भी पता चला कि जिस होस्पिटल में उस मुरीज औरत की बीटियों का इनाज हुआ करता था, वहां एक नर्स ने उस औरत से पूश्टाश भी थी, कि उनकी बड़ी बटी को कब से दमे की बिमारी है, और जाते हैं, जहां ये शो होने वाला था, इसी तुरान रूमेट बेट को कॉल करकी सोरी कियती है, कि मुझे माफ कर देना, मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी, और मैं इस शो में आ गई, शो में दिखाया जाता है कि रूमेट को भी हलोसी देशन होने लगी, उससी अपनी आस अपने रूमेट की कॉल आती है, जिसमें कल रात 7 बचकर 55 मिनट का टाइम था, कॉल उठाने पर वोईस मेसिज में बैट की ये आवाज थी, जिसमें वा चिला रही थी, जिसका मतलब अगला मरने का नमबर बैट का था, इसलिए डेटक्टिव उसकी इफाज़त करने के लि जो अब एक और्फनेश में है, एक ऐसी जगा जहाँ उन बच्चों को रखा जाता है, जिनका इस दुन्या में कोई नहीं होता, वहां जाकर पता चला कि ये बच्ची और कोई नहीं, बलकर शुरवात वली बच्ची है, जिसे फायर फैटर्स ने जिलते हो इस्पिटल से ब पश्ची थी, पैर इस चीज़ को नजर अंदास करकी बैट और डिटेक्टिव बाही रहे, वो फैसला करती है कि हम अलग-अलग जाकर एली की मौमगिनी मरीज औरत की बारे में जनकारी करथा करेंगे, लेकिन जैसे बैट वहां से जानी लगी, उसकी नजर एली की बेन की क कोशिश करती है, पर सामने वना दर्वाजा लोग था, इसलिए वो पिछली दर्वाजे से जाने की कोशिश करने लगी, लेकिन ये दर्वाजा भी लोग था, पर तबी वो अपनी आप एकुल जाता है, और स्पिटन की अंदर आकर बैट सुराब दूर नी लगी, लेकिन त कोशितानी ताकत अब डिटक्टिव पर हमला कर दीती है, वो उसे हवा में उठाकर कमरे से बाहर फैंके मारती है, जिससे डिटक्टिव को एतनी चोट आई कि वो बियोश हो गया, कमरे का दर्वाजा भी लॉक्ट हो जाता है, बैट को यह वेंटिलेशन वाला चुटा सा र जा रही थी, बैट फुरण उसे फोन चिनकर तोड़ देती है, ऐसा होने से लाश में थोड़ी हल चिल हुई, से देकर बैट वहां से भागनी लगी, उसके पीछे पीछे लाश भी भागी, पास आती आती, वो बैट की ऊपर या जाती है, वो काफी डर गई, लाश को कहे थ जान नहीं गई, वो बच गई, अगली ही पलबू साली पुलिस आफिसर्स आ गई, उनकी जान बचाने के लिए, बैट डेक्टिव से कहती है कि मुझे यहां लाया गया, इसलिए नहीं कि मार दिया जाए, बल्कि इसलिए कि मेरी जान बच जाए, उस जड़ी हुए नाश न बची की मौम नहीं, बल्कि उसकी बड़ी बेन, एली ही उस पर जुरन करती थी, उसे चोट पहुंचाती थी, हर दिन अलग-लग तरीकी से वो अपनी बेन को जखनी करती थी, ऐसा करनी से उसे बहुत मजाता था, लेकिन एक दिन उनकी मौम नहीं देख लिया, कि एली अपन तुम्हारे बेन तुम पर जुल्म किया करती थी, इस बारे में तुमने अपने मौम को क्यों नहीं बताया, बच्ची बोली मुझे सखमी करने के बाद मेरी बेन, मुझे एक कैंडी दिया करती थी, इसलिए मैंने ये बाद मौम से चुपाई, और बेत जब घर में अगीली जो वो चली हुई लाश थी, उनकी बातों के दुरारी दिर्वाजे पर दिस्तेक हुई, डिटेक्टिव दिर्वाजे की चीट से देखनी लगता है, हैना कि बच उसे ऐसे करने सी मना भी करती है, पर वो नहीं मानता, अगले ही पर एक चाको उस चीट से आकर अगले शिकार के लिए, अब यहां मैं आपको इस मुवी का कुलासा कर देती हूं, और वो यह कि एले ही शेतान थी, असलमें बच्पन से ही उसमें शेतानी हरकती थी, जैसे अपनी बेन को जखमी करने की बाद वो से केंडी देती थी, लेकिन जब उसकी मुथ हुई, तो व लोगों को मारने के बाद उनकी नमबर से अगले मरने वाले इंसान को कॉल कर दिया करती थी, और इसी के साथ यह कहानी इदर ही खत्म हो जाती है,